आज हम कवर करेंगे NLM का पार्ट नंबर फोर्थ, यानी NLM बोले तो Newton's law of motion. Already मैं आपको NLM के तीनों पार्ट कवर कर चुका हूं और ये आपका आज लास्ट पार्ट है, ठीक है। इस पार्ट के अंदर मैं आपको कवर करूंगा पुली की थ्योरी और पुली पर बेस्ड क्वेश्चंस। डिफेंस के अंदर, Airforce या navy एग्जाम के अंदर पुली के जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे, जितनी भी थ्योरी होंगी, मैं आज आपको इस लेक्चर के अंदर कवर करूंगा। लेकिन इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चंस नहीं करोगे, क्वेश्चन का आइडिया नहीं लगेगा कि क्वेश्चन किस टाइप का आएगा, तब तक चीजें क्लियर नहीं होंगी। ठीक है, तो देखो basic concept of pulley, basic concept of pulley. आपको यह पुली को सीखने के लिए पुली को आइडियल अज्यूम करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा, ठीक है। तो पुली कैसी होनी चाहिए? आइडियल। अब आइडियल का मीनिंग क्या है? आइडियल मतलब आदर्श, यानी आइडियल का मीनिंग होता है एक ऐसी पुली जो मासलेस हो, यानी द्रव्या द्रव्यमानहीन हो, उसका कोई भी द्रव्यमान ना हो। दूसरा, फ्रिक्शनलेस हो, यानी घर्षणहीन, उसमें कोई भी घर्षण ना हो। और तीसरी बात, उसका साइज छोटा हो। तो तीनों ही तीनों कंडीशन आइडियल की होती हैं, ठीक है। तो देखो पहली कंडीशन क्या है कि पुली को क्या होना चाहिए? आइडियल होना चाहिए, ठीक है। आइडियल पुली, ये अजम्पशन है, ठीक है। आपको ये मानना पड़ेगा, अगर पुली के कॉन्सेप्ट आपको सीखने हैं तो आपको पुली को, यहां मैं जो लॉजिक सिखा रहा हूं वो सारे के सारे कैसे हैं, वो पुली आइडियल होगी। आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन आइडियल पुली से ही आएगा, ठीक है। तो पुली कैसी होनी चाहिए? आइडियल। अब आइडियल पुली का मतलब क्या है कि पुली के पास कोई मास नहीं होगा, नो मास, यानी massless, that is massless. Massless का मतलब होता है द्रव्यमानहीन, ठीक है। दूसरा फ्रिक्शनलेस, फ्रिक्शनल लेस, घर्षणहीन। और तीसरा साइज इज वेरी स्मॉल, ठीक है। तो अगर ये तीनों की तीनों कंडीशन है तो मैं बोल सकता हूं पुली कैसी है? आइडियल। और इन्हीं तीनों कंडीशन को मान के मुझे आपको कॉन्सेप्ट सिखाने हैं, क्लियर है। तो देखो पहला केस, केस नंबर वन, आइडियल पुली के लिए पहला केस क्या है? ये मेरे पास एक इस तरीके से रस्सी है, ठीक है, और इसको मैंने इस तरीके से बांध रखा है, ठीक है, और ये हो गई आपकी पुली, और इस पुली से दो मासेस लटके हुए हैं। एक तो है आपका m1 मास का द्रव्यमान, ठीक है, यानी m1 मास, और एक दूसरा है आपके पास m2 मास का ब्लॉक, ठीक है। क्वेश्चन आपसे बोल रहा है, यानी कंडीशन जो है यहाँ, तो कंडीशन ये है, पहला केस ये है कि m2 is greater than m1। इस कंडीशन पर मुझे आपको इस पुली के कॉन्सेप्ट सिखाने हैं। पहली कंडीशन तो ये कि m2 is greater than m1। तो पुली का कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी थ्योरी हो, तो पुली पर क्वेश्चन बनता कैसे है वो सुनो आप। पुली पर क्वेश्चन बनेगा आपको कि इस पूरे सिस्टम का आपको एक्सेलरेशन निकालना है, यानी त्वरण निकालना है। दूसरी बात, आपको इस पूरे सिस्टम का टेंशन कैलकुलेट करना है, यानी तनाव आपको कैलकुलेट करना है। तो पुली के अंदर दो ही चीज आपको कैलकुलेट करनी है, जैसे कि आप, मैंने आपको लास्ट लेक्चर के अंदर कवर करा था ब्लॉक के सिस्टम, ठीक है। तो ब्लॉक में भी हम क्या कैलकुलेट कर रहे थे, उस पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन और उस पूरे सिस्टम का टेंशन। सेम कंडीशन यहाँ पुली में भी होता है। तो क्वेश्चन बनेगा तो दो ही बेस पर बनेगा कि बताओ इस सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना होता है और बताओ इस सिस्टम का पूरे का टेंशन कितना होगा। मैं आपको किस कंडीशन पर डिफाइन कर रहा हूं, जब m2 क्या हो, m1 से बड़ा हो, m2 is greater than m1, तब आपको इस सिस्टम का क्या बताना है, इस सिस्टम का आपको एक तो टेंशन कैलकुलेट करना है और इस पूरे सिस्टम का आपको त्वरण यानी एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है। क्लियर है? तो देखो, अगर m2 greater than m1 है तो इसका मतलब ये हो गया कि ये पुली इस तरीके से जा रही होगी नीचे की तरफ, यानी m2 भारी है तो भारी वाला नीचे आ रहा होगा और हल्का वाला ऊपर जा रहा होगा। तो ये तो भाई ए एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा होगा और ए एक्सेलरेशन यानी ए त्वरण से नीचे की तरफ जा रहा होगा। ये बात क्लियर है? तो देखो दूसरी बात, मैंने आपको बता रखा है टेंशन का मीनिंग सिखा रखा है लास्ट क्लास के अंदर कि m1 मास का ब्लॉक है और हमेशा इस ब्लॉक से टेंशन क्या लगेगा, अवे लगेगा। तो बॉडी से हमेशा टेंशन क्या लगता है, अवे। तो इस पर टेंशन टी और इस बॉडी से भी यहाँ पर क्या लगेगा, टेंशन टी। क्लियर है? तो मुझे एक तो एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है इस पूरे सिस्टम का और इस पूरे सिस्टम का टेंशन टी कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले एफबीडी ड्रॉ करता हूं इसका, क्या, फ्री बॉडी डायग्राम। देखो यहां मैं आपको जो फाइनल स्टेटमेंट दूंगा वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपको मैं यहां इसको सिखाऊंगा लॉजिकली कि कैसे मैं आपको सिस्टम का एक्सेलरेशन कैलकुलेट करूंगा और मैं इस पूरे सिस्टम का कैसे टेंशन कैलकुलेट करूंगा। जब भी क्वेश्चन आएगा आपको फॉर्मूला याद रखना है और वो फॉर्मूला आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेगा।
ठीक है, यहाँ घुमावदार क्वेश्चन नहीं बनता, जो लॉजिक्स है उसी पर बेस्ड क्वेश्चन बनता है। अगर आपको फॉर्मूला आता है वो आपके लिए एक ट्रिक की तरह काम करेगा। विद इन सेकंड आप चार से पाँच सेकंड में क्वेश्चन को हिट करोगे। अगर फॉर्मूला आप भूल गए, फॉर्मूला नहीं आता तो दोबारा से पूरे पैटर्न पे करना होगा और उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, पंद्रह से बीस सेकंड लग जाएंगे। ठीक है, तो आपके लिए यहाँ फॉर्मूला है कि वो किसकी तरह काम करेगा, ट्रिक की तरह काम करेगा। तो देखो मैं आपको एफबीडी से पहले एफबीडी सिस्टम बनाता हूँ इसका। तो पहले हम बनाते हैं F B D M one mass block का। ये आपका एम वन मास ब्लॉक है, ठीक है, और ये क्या है, ए एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा है, ए एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा है। तो देखो इसमें जो टेंशन लग रहा है वो क्या लग रहा है, बॉडी से अवे ये टी, और ग्रेविटी फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, वो कितना लगेगा, एम वन जी के बराबर। क्लियर है। और मैं आपको लास्ट क्लास से पहले भी सेकंड और थर्ड एनएलएम के लेक्चर के अंदर बता चुका हूं कि जो एक्सेलरेशन होता है, जिस डायरेक्शन में ए एक्सेलरेशन चलता है वहां जो साइन कन्वेंशन लेते हैं आप पॉजिटिव, और अपोजिट डायरेक्शन में क्या आता है, नेगेटिव। बना दो अब इक्वेशन। तो देखो इक्वेशन क्या बनेगी, यहां से ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, तो क्या आएगा T minus M one G, क्योंकि टेंशन ऊपर की तरफ that means positive, M one G नीचे की तरफ मतलब नेगेटिव, तो T minus M one G बराबर नेट फोर्स कितना हो जाएगा एम वन ए। तो यहां से आप टेंशन निकालोगे तो कितना निकल के आएगा M one G plus M one A, इसको बोल दो इक्वेशन नंबर वन। ठीक है, यानी इस ब्लॉक के अंदर एम वन ब्लॉक के अंदर टेंशन निकल के आ गया M one G plus M one A. अब देखो एफबीडी ड्रॉ करो आप इस सेकंड ब्लॉक का। ठीक है, ये मेरे पास सेकंड ब्लॉक है एम टू ब्लॉक, ये रस्सी से बना हुआ है इस तरीके से, इसमें टेंशन लग रहा है इससे अवे टी, और ए एक्सेलरेशन से क्या है नीचे की तरफ आ रहा है। ठीक है, तो due to gravity, gravity force कहाँ लगेगा, नीचे की तरफ, वो कितना लगेगा एम टू जी। ठीक है, अगेन वही साइन कन्वेंशन, जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन वो आप पॉजिटिव लेंगे और अपोजिट वाला नेगेटिव लेंगे। बना दो इक्वेशन क्या आएगी, यहां से इक्वेशन बनेगी M two G positive minus tension बराबर नेट फोर्स कितना हो जाएगा एम टू ए। क्लियर है, ये आपकी हो गई सेकंड इक्वेशन। अब देखो मैं सबसे पहले इस सिस्टम का आपको एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना सिखाता हूं। अगर मुझे इस पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन निकालना है तो आप जो टेंशन की वैल्यू ये वाली दे रखी है यहां पुट कर दो, तो देखो ये हो जाएगा M two G minus tension की वैल्यू कितनी है एम वन जी, ठीक है, और प्लस है तो डायरेक्ट खोल देता हूं इसको, ये क्या आ जाएगा माइनस एम वन ए बराबर एम टू ए। अब देखो ये आ जाएगा M two G minus M one G, ये माइनस उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो M one A plus M two A. आप इसमें से ए कॉमन ले लो तो यहां से क्या बचा M one plus M two, और यहां से आप क्या ले लो कॉमन जी, तो M two minus M one into G. और मुझे सिस्टम का क्या निकालना है एक्सेलरेशन, तो इसको नीचे ले आओ, तो M two minus M one into G upon M one plus M two बराबर ए। यानी इस सिस्टम का जो एक्सेलरेशन आ गया निकल के वो ये आ गया।
ये है, ठीक है। तो सिस्टम का एक्सेलरेशन निकल के आ गया M two minus M one G upon M one plus M two. Clear है? ये कब के लिए एक्सेलरेशन है? जब आपका एम टू ब्लॉक ज्यादा है, यानी इसका मास ज्यादा है। अगर इसका मास 10 किलोग्राम है तो इसका 5 किलोग्राम है, मतलब एम टू ज्यादा है, तब के लिए एक्सेलरेशन है, ठीक है। लेकिन यही लॉजिकली क्या देखो, अगर मैं आपसे ये बोलता कि नहीं, यहीं देखना आप इंपॉर्टेंट कंडीशन, यही मैं आपसे अगर बोलता कि नहीं M one is greater than M two, तब क्या होता? केस यहीं यहीं से देख लो आप, केस सेकंड, अगर एम वन बड़ा होता है एम टू से, ये तो कंडीशन किसके लिए है? जब एम टू बड़ा है एम वन से। तो देखो ध्यान से लॉजिकली, जो बड़ा होगा वो पहले आएगा, क्योंकि भाई बड़े में से तो छोटे को घटाते हैं। तो एम टू बड़ा था इस केस के लिए, तो देखो M two minus M one, लेकिन अगर एम वन बड़ा होगा एम टू से तो क्या होगा, M one minus M two, ठीक है। तो यहां जो एक्सेलरेशन निकल के आएगा इस पूरे सिस्टम का वो कितना हो जाएगा इस केस के लिए, M one minus M two into G upon M one plus M two. Clear है? तो आपके लिए अब जो एक्सेलरेशन निकल के आ गया वो ये होगा। ये कब के लिए? जब आपका एम वन बड़ा है एम टू से, और ये कब के लिए? जब आपका एम टू बड़ा है एम वन से। क्लियर है? तो दोनों में कंफ्यूज होने की नीड नहीं है, तो दोनों एक्सेलरेशन के फॉर्मूले आप याद रख सकते हो। अब देखो आप, मैं पहले इस केस के लिए जब एम टू बड़ा है एम वन से, यहां आप टेंशन कैलकुलेट करो, कितना टेंशन निकल के आएगा इस पूरे सिस्टम का। तो देखो एक काम करते हैं, पहली वाली इक्वेशन आप एक्सेलरेशन की वैल्यू पुट कर दो, आपको टेंशन की वैल्यू मिल जाएगी। क्लियर है? तो देखो इक्वेशन यहां पहली इक्वेशन उठाओ, टी बराबर M one G plus M one A. Clear है? अब देखो आप, मैं इस सिस्टम के लिए डिफाइन कर रहा हूं, जब एम टू बड़ा है एम वन से तब के लिए टेंशन निकाल रहे हैं, तो क्या आएगा, आप एक्सेलरेशन की वैल्यू यहां पुट कर दो, यहां ये वाली सिस्टम में, ठीक है। तो देखो तो टी बराबर आ जाएगा ये M one G plus M one, और एक्सेलरेशन की वैल्यू पुट कर दो आप M two G minus M one G, M two G minus M one G upon M one plus M two, upon M one plus M two. Clear है? अब देखो इसको ब्रैकेट को ओपन कर लो, ये आएगा टी बराबर M one G plus M one M two G, M one M two G minus M one square G upon M one plus M two. इसको सॉल्व कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा M one square G plus M one M two G plus M one M two G minus M one square G upon M one plus M two. Clear? तो देखो एम वन स्क्वायर जी से एम वन स्क्वायर जी खत्म, तो M one M two G plus M one M two G क्या आ जाएगा, two M one M two G, तो ये आ जाएगा आपका two M one M two G upon M one plus M two. ये आपके लिए आ गया टेंशन टी।
तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन इस सिस्टम के लिए जो टेंशन निकल के आया है वो आपको डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है, जो आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेगा। आपको मैं क्वेश्चन भी कराऊंगा तब आपको क्लियर हो जाएगी ये बात, मैं आपको सही बोल रहा हूं, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूले हैं आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेंगे। लॉजिक मुझे बताना नेसेसरी है, तो अगर मैं चाहता तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी रख सकता था आपके लिए, लेकिन एक बार लॉजिकली जानना भी नेसेसरी है, आया कैसे। तो देखो टी बराबर कितना हो जाएगा, two M one M two G upon M one plus M two, clear है। लेकिन अब देखो, लेकिन अब ये तो किस केस के लिए था, जब M two greater than M one. लेकिन अब देखो अगर मैं तुमसे बोलूं कि ना भाई इस केस के लिए क्या होगा जब M one greater than M two होगा, तो उसके लिए आपको अगर टेंशन निकालना हो तो वो क्या होगा, इसको नोट करो, फिर मैं वो एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो, अब मैंने जो आपको टेंशन कैलकुलेट करके दिया है वो किस केस के लिए है, जब आपका M two greater than M one हो। लेकिन अब मुझे आपको टेंशन इस पूरे सिस्टम का उसके लिए कैलकुलेट करना है जब आपका M one greater than M two हो, ठीक है। तो देखो वही इक्वेशन टी बराबर M one G plus M one A, T बराबर M one G plus M one A, आपको क्या पुट करना है, ये वाला फॉर्मूला है, एक्सेलरेशन की जगह पुट कर दो। तो देखो ये आ जाएगा आपका M one G plus M one A, और ए क्या है, M one G minus M two G upon M one plus M two. ये आ गई कंडीशन, इसको सॉल्व कर लो, M one G plus M one का square G minus M one M two G upon M one plus M two. Again solve कर लो इसको, ये आ जाएगा M one square G plus M one M two G, ठीक है, M two G plus M one square G minus M one M two G upon आ गया आपका M one plus M two. Clear है। तो देखो यहां से आप M one M two G और M one M two G आप कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है, माइनस प्लस कैंसिल, तो ये आ जाएगा M one square G plus M one square G, तो ये आ जाएगा two M one square G upon M one plus M two. ये आ गया आपका टी टेंशन, यानी जब आपका M one greater than M two हो, तो बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन, जब टेंशन होगा वो कितना होगा, M one square G two M one square G upon M one plus M two. और जब आपका M two greater than M one हो तब आपका टेंशन क्या होगा, two M one M two G upon M one plus M two. Clear है। ये आपको यहाँ फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे और आपके लिए डायरेक्ट ट्रिक का काम करेंगे। आपको मैं जब क्वेश्चंस कराऊंगा ना, वो डायरेक्ट यही फॉर्मूले पुट करूंगा और विद इन आप थ्री एंड फोर सेकेंड आप क्वेश्चन को हिट करोगे।
क्लियर है? तो acceleration m one greater than m two के लिए, acceleration m two greater than m one के लिए, और इनको याद करना बहुत ईजी है। जब एम टू बड़ा हो तो एम टू को आगे लिख दो, m two minus m one g upon m one plus m two. जब एम वन बड़ा हो तो एम वन को आगे लिख दो, m one minus m two g upon m one plus m two. Clear है? टेंशन इस केस के लिए फाइंड आउट करना है तो two m one m two g upon m one plus m two, और इस केस के लिए आपको टेंशन डिफाइन करना है तो two m one square g upon m one plus m two. Clear है? ये तो आपका हो गया केस फर्स्ट के अंदर मैंने आपको दोनों चीज क्लियर कर दी कि अगर इस पुली का जब एम वन ग्रेटर देन हो, m one is greater than m two होता या m two greater than m one होता तो इस पूरे सिस्टम का त्वरण यानी एक्सेलरेशन और टेंशन कितना होगा। ठीक है, ये नोट करो, फिर मैं आगे और नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो next case, case number second. ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि आपके पास ये पुली है, ठीक है, और ये मेन रस्सी है, ठीक है, ये बंधी हुई है इस तरीके से, और इसमें यहाँ इस रस्सी में एक एम मास का ब्लॉक है, क्लियर है, और ये फिक्स है, यानी ये यहाँ से फिक्स है बिल्कुल, यहाँ कुछ भी नहीं है, ये बांध रखी है इस तरीके से फिक्स है ये, और यहाँ ये एम मास का ब्लॉक है, क्लियर है। तो हमसे सवाल पूछ रहा है कि मेन जो रस्सी है उस पर टेंशन कितना होगा। मेन रस्सी का मतलब ये वाली रस्सी जो है, ये वाली रस्सी, ये मेन रस्सी है, ठीक है, तो इस मेन रस्सी में टेंशन कितना होगा। तो भाई टेंशन तो हमेशा अवे लगता है, तो मानो टेंशन कहाँ लगेगा, ऊपर की तरफ टी एम, यानी मेन रस्सी में tension, tension in main rope, इसलिए मैं इसको किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, टी एम से। तो क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि टेंशन निकालो आप, tension in main rope, main रस्सी में, दैट इज टी एम, ये आपको कैलकुलेट करना है। कब? जब देखो ये इससे बंधा हुआ है, यानी ये फिक्स है अपनी जगह पे, यहां फिक्स है, क्लियर, और ये एम मास का ब्लॉक है, ये मूव नहीं कर रहा, स्टेशनरी है, यानी स्थिर है। तो इंपॉर्टेंट कंडीशन ये क्या है, स्टेशनरी, यानी स्थिर है, ठीक है, ये मूव नहीं कर रहा है। उस केस में आपको इस मेन रस्सी में कितना टेंशन होगा वो कैलकुलेट करना है, क्लियर है, ये आपके पास है क्वेश्चन। तो देखो टेंशन हमेशा बॉडी से अवे लगता है, तो यहां टेंशन टी लगेगा और अभी यहां भी टेंशन टी लगेगा, क्लियर है। तो इसका एफबीडी ड्रॉ करते हैं। तो देखो ये एम वन मास का ब्लॉक, सॉरी एम मास का ब्लॉक और इसमें टेंशन ऊपर की तरफ लग रहा है तो ग्रेविटी फोर्स कहाँ लगेगा, नीचे की तरफ, कितना, एम जी। अब आप बोल रहा है क्वेश्चन ने कि स्टेशनरी है, क्या है ये, स्टेशनरी है। अगर स्टेशनरी है, मूव नहीं कर रहा है, दैट मीन्स इसका वेग यानी वेलोसिटी कितना होगा, जीरो। वेलोसिटी जीरो है, या मैं बोलूं वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो अगर वेलोसिटी जीरो तो एक्सेलरेशन क्या होगा इसका, सिस्टम का जीरो। ये बात क्लियर है। एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो, क्योंकि ये स्टेशनरी है, मूव नहीं कर रहा, ये यहीं कहीं लटका हुआ है ऐसे ही, ये बंधा हुआ है यहां से और यहीं कहीं लटका हुआ है इस तरीके से, ये मूव नहीं कर रहा। तो स्टेशनरी होने का मतलब क्या है, इसकी वेलोसिटी जीरो या कांस्टेंट बोल दो, यानी एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो। तो देखो बना दो equation simple, T minus M G बराबर एम ए नेट फोर्स के, तो एक्सेलरेशन कितना है, जीरो, तो टी माइनस एम जी कितना हो जाएगा, जीरो, और टी बराबर कितना हो जाएगा, एम जी। क्लियर है। यानी यहां इस रस्सी में जो टेंशन आया इस ब्लॉक की वजह से, एम मास के ब्लॉक की वजह से, वो कितना आया है, एम जी निकल के आया। लेकिन हमें निकालना किसमें टेंशन, इस मेन रोप पे निकालना है, मेन रोप में, मेन रस्सी में निकालना है टेंशन। तो थोड़ा इस डायग्राम को मैं इजी बना देता हूं इस क्वेश्चन को करने के लिए। देखो कैसे, ये आपकी, ये आपकी मेन रस्सी है जिसमें टेंशन कितना है, टी एम। तो इस डायग्राम को थोड़ा सा आप इजी बना लो इस तरीके से। ये जगह फिक्स है और इसमें एम मास का ब्लॉक है और इसमें टेंशन कहाँ लग रहा है, ऊपर की तरफ टी, और यहाँ भी टेंशन क्या लग रहा है, टी। ठीक है, तो अब देखो आप टेंशन कहाँ लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है, तो यहाँ जो टेंशन लग रहा है इस मेन रस्सी में किसकी वजह से लग रहा है, इसकी वजह से और इसकी वजह से। तो मैं क्या कर दूंगा, टी एम बराबर क्या आ जाएगा, टी प्लस टी, दोनों को ऐड कर दूंगा भाई, इन दोनों की वजह से तो इसमें मेन रस्सी में टेंशन लग रहा है, टी प्लस टी, और टी प्लस टी कितना हो जाता है, टू टी, और टी की वैल्यू कितनी है, एम जी। यानी जो मेन रस्सी में जो टेंशन होगा वो कितना होगा, टू टी, और टी की वैल्यू कितनी है, M G, two M G. Clear है। देखो ये जो पॉइंट है वो फिक्स्ड, क्लियर है, ये फिक्स पॉइंट है, और इससे एक एम मास का ब्लॉक यहाँ लटका हुआ था जिसके अंदर टेंशन कितना लग रहा है, टी ऊपर की तरफ, और ये फिक्स है, इसमें क्या लग रहा है टेंशन, टी ऊपर की तरफ। तो इस मेन रस्सी में जो टेंशन आएगा वो जस्ट बिकॉज ऑफ इन दोनों टेंशन की वजह से आएगा, दोनों क्या हो जाएंगी ऐड, तो ये टू टी और टी की वैल्यू कितनी है, एम जी। तो मेन रस्सी में जो टेंशन होगा वो कितना होगा, टू एम जी। तो ऐसा आपको कोई सवाल देखे, मैं आगे कराऊंगा थ्योरी के बाद, लेकिन आपको पहले ही मैं बता रहा हूं कि ऐसा कोई सवाल देखे जिसमें एक एम मास का ब्लॉक दे रखा हो और वो स्टेशनरी हो, मूव नहीं कर रहा है, मूव नहीं कर रहा है, स्टेशनरी हो, तो वहां जो टेंशन होगा मेन रस्सी में वो कितना होगा, टू एम जी। मेन रस्सी के अंदर टेंशन है टी एम बराबर टू एम जी, ठीक है। और सिर्फ और सिर्फ इस रस्सी के अंदर टेंशन निकलवा रहा हो, जब कब की कंडीशन, जब ये क्या हो स्टेशनरी, तब कितना टेंशन होगा, एम जी। ये फॉर्मूले आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेंगे, ये नोट करो, फिर मैं आगे एक्सप्लेन करता हूं। केस नंबर थर्ड, अब देखो case number third, case third क्या है कि आपके पास एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पर यानी क्षैतिज आपके पास एक एम वन मास का ब्लॉक रखा है, ठीक है, और ये सरफेस कैसी है, फ्रिक्शनलेस, ठीक है। अरे यार गलत है। अब देखो केस नंबर थर्ड, ठीक है, इस पर मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा, जितने भी मैं आपको थ्योरी करा रहा हूं सब पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो देखो ध्यान से देखना, ये आपको एक एम वन मास का ब्लॉक दे रखा है और इस तरीके से एक रोप से पुली से बंधा हुआ है, इस तरीके से पुली है, और एक आ गया ये एम टू मास का ब्लॉक, इससे बंधा हुआ है, ठीक है, लटका हुआ है इस पुली से, क्लियर है। तो देखो लटका हुआ है तो पुली की वजह से कहाँ रहा होगा, नीचे की तरफ आ रहा होगा, तो एम टू मास का जो ब्लॉक है वो ए एक्सेलरेशन से किधर आ होगा, इधर की तरफ, नीचे की तरफ, और यानी ये ए एक्सेलरेशन से किधर की तरफ चल रहा होगा, इधर की तरफ, क्लियर है। और टेंशन कहाँ लग रहा होगा, बॉडी से अबे, अबे मतलब ऊपर की तरफ लग जाएगा इसमें, और यहां मतलब किधर लग जाएगा, बॉडी से अबे इधर की तरफ, टेंशन टी। तो हमसे इस पूरे क्वेश्चन के अंदर स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था आपको हमेशा क्या पूछेगा, इस पूरे सिस्टम का टेंशन कैलकुलेट करो और इस पूरे सिस्टम का त्वरण यानी एक्सेलरेशन कैलकुलेट करो, बस यही एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो इस सिस्टम का हमें क्या एक्सप्लेन करना है, क्या कैलकुलेट करके देना है, टेंशन टी, और इस सिस्टम का मुझे आपको दूसरा चीज एक्सेलरेशन, त्वरण आपको कैलकुलेट करके देना है पूरे सिस्टम का, ठीक है। तो देखो ड्रॉ करते हैं एम वन मास के ब्लॉक का एफ बी डी। तो देखो इस पर टेंशन कहाँ लग रहा है, इधर की तरफ टी टेंशन लग रहा है हॉरिजॉन्टल क्षैतिज दिशा में। अब देखो इस पर ग्रेविटी की वजह से फोर्स तो नीचे लगेगा, gravity force that is M one G, clear है। तो ये इसका हो गया डायग्राम एफ बी डी। तो आप सिंपल देखो ये एक्सेलरेशन से इधर की तरफ जा रहा है तो ये वाली वैल्यू कहूंगी पॉजिटिव और इधर वाली वैल्यू कैसी होंगी, नेगेटिव। तो टी, अब देखो इसको तो हम लेंगे नहीं क्योंकि हमारा जो ब्लॉक है वो हॉरिजॉन्टल जा रहा है, वर्टिकल नहीं आ रहा ना वर्टिकल जा रहा, यानी ऊर्ध्वाधर नहीं जा रहा है, सिंपल सिंपल कैसे जा रहा है, क्षैतिज में जा रहा है ऐसे की तरफ। तो हमें इस कंपोनेंट से तो कोई मतलब है ही नहीं, ठीक है। तो हमारा जो ब्लॉक है एम वन मास का इस तरीके से जा रहा है ए एक्सेलरेशन से, तो यहाँ जो टी होगा वो किसके बराबर होगा, नेट फोर्स के, और वो कितना है एम वन ए, क्लियर है। तो हमें इस कंपोनेंट से तो कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमारा जो ब्लॉक है वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, ना कि ऊपर से या नीचे से ऊपर जा रहा, क्लियर है। तो यहाँ जो टेंशन होगा इस रोप में वो किसके बराबर होगा, नेट फोर्स के, दैट इज एम वन ए। अब देखो अब इसका एफ बी ड्रॉ करते हैं एम टू ब्लॉक का।
m2 मास का ब्लॉक है, तो इसमें जो टेंशन लग रहा है इससे अवे लग रहा है टी, और ग्रेविटी की वजह से जो ग्रेविटी फोर्स लगेगा वो लगेगा एम टू जी नीचे की तरफ, और ए एक्सेलरेशन से नीचे की तरफ आ रहा है, तो ये वाली साइन कन्वेंशन पॉजिटिव, ऊपर वाला नेगेटिव। तो बना दो इक्वेशन, ये आ जाएगा आपका M two G minus T बराबर what net force, that is M two A. Clear है? अब मुझे इस सिस्टम का पहले एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है, तो टेंशन की जगह क्या पुट कर दूंगा, यहाँ टी की जगह एम वन ए, तो देखो पुट कर दो M two G minus M one A बराबर एम टू ए, ये नेगेटिव उधर जाएगा तो पॉजिटिव बन जाएगा, तो एम टू जी बराबर M one A plus M two A. अगर आप यहाँ से ए कॉमन ले लोगे तो अंदर क्या बचेगा, M one plus M two. तो आप सिंपल देखो ये आ गया आपके पास एम टू जी बराबर एक्सेलरेशन कॉमन ले लो तो अंदर क्या बचा M one plus M two, और ये सिंपल आ जाएगा एम टू जी अपॉन नीचे की तरफ आ जाएगा M one plus M two बराबर ए। तो इस सिस्टम का आपको क्या मिल गया, एक्सेलरेशन मिल गया M two G upon M one plus M two. Clear है? तो आपको इस तरीके से अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक एम वन मास का ब्लॉक दे रखा हो और एक block M two vertical direction में लटका हुआ है और ए एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, तब आपको इस पूरे सिस्टम का जो एक्सेलरेशन होगा वो कितना होगा, M two G upon M one plus M two. अब कुछ ये सोच रहे होंगे कि सर इतने सारे फॉर्मूले कैसे याद रखें हम। अरे भाई जितने आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लोगे ना, इजी वे में आपको लर्न हो जाएंगे। अगर फॉर्मूला याद नहीं करोगे, क्वेश्चन आया तो फिर आपको इस तरीके लॉजिक से करना होगा। टाइम तो कुछ नहीं लगेगा, अगर आपको प्रैक्टिस है तो मिनिमम मिनिमम दस, दस सेकंड पंद्रह सेकंड में इजीली हो जाएगा अगर आपको प्रैक्टिस है अच्छे से। लेकिन ये फॉर्मूला आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेगा, ठीक है। अगर फॉर्मूला याद है तो अगर आप लॉट्स ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इजीली आपको फॉर्मूले याद हो जाएंगे। इसमें ज़्यादा फॉर्मूले हैं नहीं, आपको एक एसले, उस पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है और उस पूरे सिस्टम का आपको टेंशन कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो देखो एक्सेलरेशन निकल के आ गया, अब टेंशन निकाल दो। अब टेंशन निकालना है टी, तो आप पहली वाली इक्वेशन देखो क्या है, टी बराबर एम वन ए, तो आप यहाँ एक्सेलरेशन की वैल्यू पुट कर दो तो कितना है एम टू जी, तो एक्सेलरेशन की जगह पुट कर दो M two G upon M one plus M two. तो यहाँ जो टेंशन निकल के आ गया कितना आ गया इस सिस्टम का, M one M two G upon M one plus M two, ये निकल के आ गया, ठीक है। ये आपको होगा टी बराबर M one into M two G upon M one plus M two, ठीक है। तो आपके एग्जाम के बिहाफ पर इतनी ही थ्योरी है टेंशन की, यानी सॉरी पुली की, इतनी ही थ्योरी है पुली की, आपको यही तीन केस आपको आने चाहिए बस। अब ये नोट करो, अब मैं आपको इन पर बेस्ड क्वेश्चंस एक्सप्लेन करता हूं।
अब देखो क्वेश्चंस, जो भी मैंने थ्योरी एक्सप्लेन की है, ठीक है, उसी पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस कराऊंगा और वीडियो का एंड तक जरूर देखना, क्योंकि क्वेश्चंस करना नेसेसरी है। अगर आपने क्वेश्चन नहीं किए तो थ्योरी करने का कोई भी बेनिफिट नहीं होगा, कोई आइडिया नहीं लग पाएगा कि क्वेश्चंस कैसे आएंगे और उनको कैसे हमको हिट करना है, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन हिट करने के लिए आपको मैं अलग-अलग टेक्निक्स बताऊंगा हर क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन बोल रहा है two blocks M one equals to five gram and M two equals to ten gram are hung vertically over a light frictionless pulley as shown in figure. What is the acceleration of the mass is when left free, where g is the acceleration due to gravity? Option A, g by 3, g by 2 and g and g by 5. यानी दो ब्लॉक है, एक का मास 5 ग्राम है और दूसरे का मास 10 ग्राम है। एक हल्के घर्षण रहित चरखी पर लंबवत लटकाए जाते हैं, जैसा कि फिगर में दर्शाया गया है। तो मुक्त होने पर द्रव्यमान का त्वरण होगा, यानी इनको फ्री कर दिया है, फ्री टू मूव, ये फ्री हैं तो फ्री टू मूव है, तो भैया फ्री टू मूव है तो देखो जो हैवी होगा वो नीचे की तरफ आएगा, ए एक्सेलरेशन से ये ऊपर की तरफ जाएगा। कहने का मतलब क्या है, याद करो कौन सा लॉजिक हो गया, ये मानो एम वन मास का ब्लॉक और ये एम टू मास का ब्लॉक, तो कौन सा केस आ गया, M two is greater than M one. Clear है बात? और क्वेश्चन के अंदर क्या निकलवा रहा है, इस सिस्टम का क्या निकलवा रहा है, एक्सेलरेशन। तो क्लियर है ना? तो मैंने आपसे पहले ही थ्योरी के अंदर बोला था, एक क्वेश्चन आपसे पूरे सिस्टम का या तो एक्सेलरेशन निकलवाएगा या फिर त्वरण निकलवाएगा, ठीक है, सॉरी टेंशन निकलवाएगा, ठीक है ना। तो देखो एक्सेलरेशन निकाल दो, डायरेक्ट फॉर्मूला क्या था ऐसे केस में जब M two greater than M one था, तो याद करो लॉजिक, जो बड़ा है उसको पहले लिखो और छोटे वाले को माइनस कर दो, M two minus one M one G upon क्या था, M one plus M two, ये था एक्सेलरेशन। देखो एम टू की वैल्यू कितनी है, टेन ग्राम, और एम वन की कितनी है, फाइव। जी की टर्म में हमें आंसर दे रखा है तो जी की वैल्यू नहीं लिखनी, तो M one ten plus five, तो टेन माइनस फाइव कितना हो गया, फाइव, और फाइव अपॉन फिफ्टीन, तो ये आ गया फाइव जी अपॉन फिफ्टीन, तो कितना हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो आंसर होगा आपका जी बाई थ्री। कुछ भी नहीं है, अगर इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करने लग जाते फ्री बॉडी डायग्राम बना के तो आपसे थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता, इसलिए मैं आपसे बोल रहा था आपके लिए जो फॉर्मूले हैं ना, ये सब फॉर्मूले आपके लिए एक ट्रिक की तरह काम करेंगे। तभी से मैं इसलिए बोल रहा हूं कि ये फॉर्मूले आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेंगे। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाएंगे तो प्रैक्टिस हो जाएगी। मैंने आपको एक टैप यहाँ करा दिया, अब आपको करना क्या है, कोई भी बुक लो, उसमें से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, अगर आपको मुझसे ये जानना है कि हमें navy AA के लिए जो हमारा अपकमिंग एग्जाम है उसके लिए हमें कौन सी बुक लगानी है, तो मुझे आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो, तब मैं आपको एक अच्छी बुक सजेस्ट करूंगा कि आपको navy AA के लिए उस एग्जाम को फाइट करने के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और कैसे आप किस बुक से क्वेश्चंस लगाएंगे। आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करोगे तो मैं आपको ज़रूर एक अच्छी बुक सजेस्ट करूंगा जहां आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे। ठीक है, अब देखो सेकंड क्वेश्चन, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन बोल रहा है a block A of mass 7 kilogram is placed on the frictionless table. A thread tied to it pass over frictionless pulley and carry a body B of mass 3 kilogram at the other as shown in figure. ठीक है, the acceleration of the system is, और आपको यहाँ g की जो वैल्यू लेनी है वो लेनी है आपको 10 metre per second square. Option A 100 metre per second square होगा इस सिस्टम का एक्सेलरेशन, या 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा, या 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा, या 30 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा। तो देख लो वही चीज सेम, मैं आपसे बार बार बोल रहा हूं कि आपको सिस्टम का टेंशन और एक्सेलरेशन निकालना है। तो देखो फिगर मैंने यहां बना रखा है इस क्वेश्चन का। तो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले यही लॉजिक कराया था कि अगर इस टाइप का आपको सवाल मिलता है, अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक एम मास का ब्लॉक मूव करता है ए एक्सेलरेशन से, ठीक है, और एक दूसरा वर्टिकल डायरेक्शन में ए एक्सेलरेशन से मूव करता है, तब इस पूरे सिस्टम का जो एक्सेलरेशन है वो कितना बताया था मैंने आपको, वो बताया था M two G upon M one plus M two. ये आपके लिए मैं बता रहा हूं ट्रिक की तरह काम करेगा। अगर फॉर्मूला नहीं याद है ना तो आप कॉन्सेप्चुअल भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, 10 15 20 सेकंड लग जाएंगे। लेकिन अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आपको इजीली हो जाएगा। तो आपको यहाँ मेन मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि आपको फॉर्मूला आना चाहिए, बाई प्रैक्टिस आपको सारा लर्न हो जाएगा। प्रैक्टिस करोगे नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो इजीली हो जाएगा। ठीक है, तो देखो एम टू जी का मतलब क्या है, एम टू मतलब बोले तो 3 किलोग्राम, इसको एम वन ये एम टू तो 3 किलोग्राम, और जी की वैल्यू 10 बोली है उसने, तो M one plus M two यानी सेवन प्लस थ्री कितना हो गया टेन, टेन से टेन खत्म तो कितना आ गया 3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ऑप्शन बी इज करेक्ट। बताओ कुछ है? नथिंग। तो मेन बेसिकली क्वेश्चन कितना भी बड़ा लेंदी हो, आपको यहाँ फॉर्मूले को बहुत अच्छे से याद कर लेना है, ये आपके लिए ट्रिक की तरह काम करेगा। ठीक है, ये नोट करो, फिर मैं नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूँ। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है a light string passes over a frictionless pulley, to one of its end a mass of 6 kilogram is attached, to the other end and a mass of 10 kilogram is attached. See in figure, ये आपको फिगर दे रखा है। ठीक है, तो the tension in the thread, तो उस धागे के अंदर, उस थ्रेड के अंदर हमें टेंशन कैलकुलेट करना है। Option A 24.5 newton, option B 2.45 newton, option C 79 newton, option D 73.5 न्यूटन। ठीक है, तो एक हल्का तार एक घर्षण रहित चरखी के ऊपर से गुजरता है, इसके अंत में एक द्रव्यमान 6 किलोग्राम से जुड़ा हुआ है और दूसरे छोर पर 10 किलोग्राम का द्रव्यमान जुड़ा हुआ है, थ्रेड में तनाव होगा। तो देखो ये कंडीशन है, तो बताओ क्या कंडीशन फॉलो हो रही है, M two greater than M one. अगर ये एम वन बोलूँ इसको एम टू बोलूँ तो क्या कंडीशन फॉलो हो रही है, M two greater than M one. और मैंने क्या डायरेक्ट आपको टेंशन कैलकुलेट करना सिखाया था ऐसे केस के लिए, two M one M two G upon M one plus M two. देखो यहां आप जी की वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लेना, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्लियर है। तो देखो टू इंटू एम वन की वैल्यू कितनी है सिक्स, एम टू की वैल्यू कितनी है टेन, जी की वैल्यू कितनी है nine point eight upon M one plus M two, ten और सिक्स सिक्सटीन, बोलो क्लियर। देखो टू एट जा सिक्सटीन और टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा टू, टू फाइव जा टेन, तो ये आ गया fifteen into nine point eight upon ये आ गया आपका टू। और टू से जब आप फिफ्टीन को डिवाइड करोगे तो ये आएगा सेवन पॉइंट फाइव, साढ़े सात। और सेवन पॉइंट फाइव का जब आप मल्टीप्लाई करोगे नाइन पॉइंट एट के साथ तो ये आएगा सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव, और टेंशन निकलवा रहा है तो न्यूटन। तो कितना आंसर आ गया आपके पास, सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव न्यूटन। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट। तो देख लो हर क्वेश्चन के अंदर क्या है, वही फॉर्मूला आपके लिए ट्रिक की तरह काम कर रहा है। तो बार बार मैं बहुत बार इस वीडियो के अंदर यही बात बोल चुका हूं कि पुली का आपको फॉर्मूला याद रखना है, एक्सेलरेशन और टेंशन, तभी आप बहुत कम समय में क्वेश्चन को हिट कर सकते हो। ये नोट करो, फिर मैं नेक्स्ट एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है कि the force of forty newton is applied on a block M one placed on a frictionless surface as in figure. ठीक है, तो the mass of the pulley and the rope is negligible, यानी मासलेस है। इफ एम वन बराबर एम टू बराबर eight kilogram, the acceleration of the M one will be. और क्वेश्चन के अंदर दे रखा था, जी बराबर आपको दे रखा है टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना है, तो option A point two five metre per second square, option B two point five metre per second square, option C five metre per second square, option D one point five metre per second square. Clear है। तो हमसे बोल रहा है कि एम वन ब्लॉक का एक्सेलरेशन क्या होगा इसका। ऑलरेडी मैं इस टाइप का सवाल आपको करा चुका हूं। आपको करना क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट में बताना है। अगर आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं sciencepur डॉट कॉम, वहाँ आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, अब देखो, अब आपको मैं इस टॉपिक के जस्ट बाद जो कराऊंगा वो होगा प्रोजेक्टाइल मोशन यानी प्रक्षेप्य गति, ठीक है। जब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।